नमस्कार दोस्तों, ये काफ़ी बढ़िया पाम है। इनकी वर्तमान उम्र 24-25 साल है और इस पाम को देखें तो बहुत सारे इस पे एक दो ऐसे पॉजिटिव साइन है जो इनके जीवन को काफ़ी बेहतर बना रहे। एक तो यहाँ पर जो बनने वाला ये साइन, जब यहाँ पर धनुषाकार या सीधी रेखा जब बनती है उंगलियों के पोर पर, तो व्यक्ति के जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसको ये लोग अच्छी तरह से ग्रैब कर पाते और जीवन में ज़्यादा आगे बढ़ते। दूसरी खासियत है इस पाम की ये चौड़ाई। ये लोग काफ़ी मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को अच्छा खासा समृद्ध बनाते हैं। ये एक सबसे बड़ी खासियत। दूसरा, इस पाम का कलर और लाइनों की चमक, जो रेखाओं की चमक है, लाइवनेस है। हाँ, इनका माइनस पॉइंट है, वो भी मुझे पता है, वो मैं वीडियो में बताऊंगा। ये चमक भी व्यक्ति को अच्छे लेवल पर पहुंचाती है। जब आपकी लाइनें, हाथ का कलर जब शाइन करता है, गुलाबीपन होता है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। तीसरी चीज, इनका अंगूठा काफ़ी सशक्त है और स्ट्रांग है, तो स्ट्रांग व्यक्तित्व होता है। इनसे बेटा बनकर आप चाहे उतना ले लो, बाप बनकर दस रुपया भी नहीं ले पाओगे, इतना स्ट्रांग व्यक्तित्व होगा। गुरु की उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो धार्मिक भावना जी, जी, जीवन में होगी। और यहाँ पर सूर्य की उंगली बहुत रेयर साइन मिलती है किसी महिला के हाथ में इतनी बड़ी उंगली होना। जब सूर्य की आपकी ये उंगली ये इतनी लंबाई हो, यानी गुरु पर्वत की उंगली से बहुत बड़ी हो, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिम्मती स्वभाव का होता है और ये स्वभाव भी व्यक्ति को काफ़ी सक्सेसफुल करता है, क्योंकि ये लोग रिस्क टेकर होते हैं और रिस्क टेकिंग एबिलिटी होने के कारण ये जीवन में ज़्यादा, पर सबसे ज़्यादा उठापटक भी इनके जीवन में होती है, क्योंकि रिस्क टेकिंग लेते तो दस बार ली हुई रिस्क में हो सकता है दो चार बार नीचे भी गिरे, पर वापस उठते और सफलता पाते। छोटी उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और जिसकी ये उंगली और ये अंगूठा दोनों अच्छे रहे, प्लस आपके ये चारों माउंट उभार लिए हुए, तो आपके जीवन में बेसिक सफलता इजीली मिलती है, कोई रोक नहीं सकता। आपका जीवन आम लोगों से काफ़ी समृद्ध रहेगा, बेहिचक से कह सकते हैं आप किसी को भी।
अब चलते हैं इनके बुध माउंट पर। बुध माउंट को देखें तो अपने आप में उभार है और यहाँ पर एक दो खड़ी लाइनें भी है, तो ये व्यक्ति को बिजनेस माइंडेड बनाती है और इतना अच्छा उभार व्यक्ति को सुंदरता भी देता है। बोलने की कला में भी ये लोग महारत हासिल करते हैं, यानी इनकी वाणी बहुत अच्छी रहती है और बिजनेस के सारे गुण इनमें भरे पड़े रहते हैं। तो ये प्लस पॉइंट है इनके पाम पर, बहुत बढ़िया साइन। इनके लेफ्ट और राइट दोनों पाम आए थे। मैंने इनको एक सवाल पूछा, इन्होंने कुछ फ़ोन पर मुझे जानकारी दी थी कि मैं लेफ्टी हूँ, मैं ये हूँ, तो दोनों पाम आए थे। एक सवाल ने इस पाम के और आकर्षित किया कि राइट पाम का एनालिसिस होना चाहिए। इन्होंने एक दो सवाल कुछ लेफ्ट पाम के बारे में भी कि मैं लेफ्ट से ये करती हूँ, ऐसा कुछ मुझे जहाँ तक याद है, क्योंकि दिन भर में इतने फ़ोन आते हैं तो ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ याद रहे। यहाँ पर एक शुक्र वलय बना हुआ है और ये बहुत पतली रेखाओं से बना हुआ है, जिसको बहुत ध्यान से देखना पड़े। इनको सवाल पूछा था क्या आपके जन्म के बाद आपका परिवार संपन्न बना था, तो इन्होंने यस कहा और ये साइन इनके राइट पाम पर ही थी, लेफ्ट पाम पर नहीं थी। तो ये साइन इनको जीवन भर ज़्यादा धन देगी, ये जीवन भर समृद्ध रहेंगे, उसमें दो मत नहीं। और यहाँ पर एक सूर्य रेखा भी बनी हुई है। ये शुरुआती जीवन में थोड़ा सा कष्ट करवाती है, संघर्ष करवाती है, पर उसके बाद एक कंफर्टेबल इनकम देती है। एक यहाँ पर भी बनी हुई है और यहाँ पर बीच में थोड़ी सी गायब है या हल्की है, और यहाँ से काफ़ी छप्पन से एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग होकर आगे बढ़ रही है। तो शुरुआती जीवन थोड़ा सा संघर्षमय भले हो, पर जीवन में जैसे जैसे जीवन की गाड़ी आगे बढ़ेगी, काफ़ी समृद्धि और बैठे बैठे यश भी मिलेगा और छप्पन के बाद बैठे बैठे इनकम भी इनको प्राप्त होगी। इनकम के मामले में इनके हाथ में फिलहाल मुझे कोई माइनस पॉइंट नहीं लग रहा। और यहाँ पर मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी बनी हुई है, तो ये भी जीवन में मल्टीपल प्रॉपर्टियाँ इनको प्राप्त होगी। दूसरी चीज़ देखें तो इनके पाम पर शनि पर्वत काफ़ी अच्छा एक रोड की तरफ फ्लैट है। हाँ, थोड़ा सा पार्ट हल्का सा उभार है, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं है। और यहाँ पर कंटिन्यू फेट लाइन है, कंटिन्यू, और यहाँ पर मनी रिसीविंग एंटेना भी बने हुए हैं, तो ये भी जीवन में प्लस पॉइंट होता है, अधिक धन आता है व्यक्ति के पास। और ये कंटिन्यू फेट लाइनें बनी हुई है इनके पाम पर, तो ये बुढ़ापे तक इनके पास इनकम की कोई कमी रह, रहने वाली नहीं है, कंटिन्यू इनकम आएगी। और आलस क्या होता है इनको पता ही नहीं होता, जिनका शनि पर्वत इतना फ्लैट होता है। अब इनके गुरु माउंट में, गुरु माउंट में पहले पॉजिटिव साइन के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर क्लियर कट स्क्वायर दिख रहे, जब यहाँ पर स्क्वायर बने हो तो व्यक्ति 32 साल के पहले खुद का घर और 36 साल पर अथॉरिटी पोजीशन पहुँचता है। और इसको चेक करना हो तो कैसे करना मैं बताता हूँ। जैसे ये स्क्वायर बना तो आपको कहीं ना कहीं यहाँ से एक और फेट लाइन निकलती दिखेगी, यानी ये पॉजिटिव बदलाव की साइन रहती है और ये अथॉरिटी पोजीशन दिलाती है। एक चीज़ ये हो गई। और एक बत्तीस साल के पहले आप देखोगे किसी के हाथ में स्क्वायर रहा तो यहाँ पर ये प्रॉपर्टी की साइन होती है। ये फ्लैट या प्रॉपर्टी या इस तरह की शेप की प्रॉपर्टी इनके जीवन में आएगी। ये इस तरह का स्ट्रक्चर होगा। ये जब भी बत्तीस साल के पहले प्रॉपर्टी खरीदेंगे उसकी जो डिजाइन होगी वो इस तरह के होगी, ये जो मैंने शो किया है कंप्लीट इसी शेप में आएगी हंड्रेड एंड वन परसेंट। तो ये उस तरफ इशारा करती है। दूसरी चीज देखे, बोलने के कार्य में महारत हासिल होती है और बड़ा स्क्वायर हो तो बड़े घर में रहने का सौभाग्य व्यक्ति को प्राप्त होता है। पर इनका जुपिटर माउंट है छोटा, उस पर बाद में आते, और बहुत सारी खड़ी लाइन है और हॉरिजॉन्टल लाइनें भी है, तो मल्टीपल इनकम वाले ये इंसान बनेंगे। बहुत जगह से पैसे इनके जीवन में आएंगे, मल्टीपल इनकम वाले होंगे और वर्टिकल लाइन भी है तो कंटिन्यू प्रोग्रेस होगा इनका, उसमें कोई दो राय नहीं। पर जुपिटर माउंट चाहिए वैसा नहीं है, ये यहाँ से उभार ज़्यादा और यहाँ से दबा हुआ है, तो ऐसे में कभी-कभी शादी भी इनकी लेट होती है, प्लस परिवार से दूर रहना पड़ता है, और शादी हो भी गई तो पति पत्नी के बीच में नोक झोंक होती है या मन मुटाव होता है, और परिवार के अंदर भी सास ससुर हो या परिवार के लोगों का भी इन्फ्लुएंस इस तरह के जुपिटर माउंट वालों के जीवन में ज़्यादा होता है, यानी उनके प्रेशर, उनके प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये जुपिटर माउंट का माइनस पॉइंट है इस तरह के जुपिटर माउंट में। मैं इसका उपाय इनको दे दूंगा। अब चलते हैं इनके अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल मध्यम टाइप का, उंगली दबाने से दबे ऐसा दिख रहा है, ये एक मध्यम टाइप का अंदरूनी मंगल है। तो शरीर की एनर्जी मध्यम टाइप की रहेगी इनके जीवन में। हो सकता है 40-45 के बाद थोड़ी सी शरीर की एनर्जी कमज़ोर भी पड़े, पर इतनी चिंता वाली बात नहीं है। और थोड़ी सी रेखा है, ये व्यक्ति को चिंतित स्वभाव देती है और ये निकलती है मेडिटेशन से और भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाने से। ये उपाय करेंगे तो ये रेखाएं इनको काफ़ी राहत होगी, बहुत ज़्यादा राहत होगी।
अब चलते हैं इनके भारी मंगल की ओर। भारी मंगल काफ़ी अच्छा है और क्लीन एंड नीट है। तो संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है, प्लस जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है। इनका चंद्र पर्वत मध्यम टाइप का है, यानी ऐसे कहे तो अच्छा ही है, मध्यम तो नहीं कह सकते, और थोड़ा सा यहाँ से दब रहा है तो बातें करने की आदत ज़्यादा रहती है व्यक्ति को जब दबता है तो। पर चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, तो व्यक्ति की निर्णय शक्ति अच्छी होती है, रिफाइंड सोच होती है, नई नई चीज़ें करने का इनका मन करता है। और दूसरी चीज़ें देखें तो इनकी जीवन रेखा से इस तरह से रेखा भी निकल रही है, तो विदेश में आना जाना भी इनका लगा रहेगा, यानी इनको ये लाभ भी मिलेगा। और मनी ट्रायंगल भी काफ़ी बढ़िया बन रहा है। हाँ, थोड़ा सा ओपन जरूर रह रहा है, पर इतना भी ओपन नहीं रह रहा है कि जिसके कारण कोई चिंता करने की आवश्यकता है। तो इनकम के स्रोत तो इनके पास अच्छे खासे बनेंगे, अच्छे खासे पैसे भी जमा होंगे और बुढ़ापे तक ये अच्छे खासे समृद्ध बनकर बाहर निकलेंगे, उसमें दो राय नहीं। अब चलते इनके पाम का सबसे बड़ा माइनस पॉइंट, वो है ये। जब भी आप किसी के शुक्र पर्वत पर इतनी सारी रेखाएँ देखो तो उसके जीवन में आंख मूंद के कह दो कि आपका जीवन सही ढंग से नहीं चल रहा है, और वो कहेगा yes I am not satisfied. ये रेखाएं व्यक्ति को बांध के रखती है, जैसे जंजीर से जकड़ के रखा हो, आगे बढ़ने ही नहीं मिलता। इसका उपाय मैं इजीली दे दूंगा, बहुत आसान उपाय है, कोई हार्ड नहीं है, इजीली सॉल्व हो जाएगी ये प्रॉब्लम। हाँ, थोड़ी सी पूजा ज़्यादा करानी पड़ेगी, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं है, क्योंकि बहुत सारी रेखा है, ये हंड्रेड परसेंट व्यक्ति को बांध के रखती है, आगे बढ़ने नहीं देती। चाहे पढ़ाई करता हो, चाहे शादी का मसला हो, चाहे लोगों के बच्चे पैदा ना होते हो, आप महिला के हाथ में भी ये देखोगे या पुरुष के हाथ में जिसकी शादियां लेट होती है, उनके हाथों में भी आप देखोगे तो इस तरह की लाइनें दिखेगी। जिनके संतान नहीं होते, हाँ, मैं हंड्रेड परसेंट रिजल्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, यानी सबके हाथ में होती है ऐसा नहीं है, पर ज़्यादातर हाथों में आपको दिखेगा इस तरह की रेखाएं होती है। बिजनेस में प्रॉब्लम आता है या जॉब में प्रॉब्लम आता है तो भी ये रेखाएं होती है। हर तरह के प्रॉब्लम में ये रेखाएं आपको डिस्टर्ब करती है, ये इतना डेंजरस होती है ये। पर इनका शुक्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, ये रेखाओं का तो उपाय दे दूंगा। शुक्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, तो व्यक्ति प्रेजेंटेशन खुद का अच्छा रहता है, अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी तरह से रहता है, जीवन काफ़ी अच्छा रहता है उसका।
अब चलते इधर इनकी हृदय रेखा पर। हृदय रेखा कितनी बढ़िया, कंप्लीट गुरु पर्वत से निकलकर कव ले रही है और सिंपल रेखा है, कोई उस पर ज़्यादा डार्कनेस नहीं है, मध्यम डार्कनेस है और एक रेखा यहाँ से निकलकर मंगल की क्षेत्र की ओर जा रही है। तो व्यक्ति थोड़ा सा गुस्सा रहता है, गुस्सा दिलाती है रेखा, पर इस तरह की जब कव लेती है आपकी तो आप कंप्लीट अच्छे स्वभाव के इंसान होते हो। सबसे मिलजुल कर रहने की कोशिश रहती है और रहते भी हो। साथ में काम करने वाले लोग हो, साथ में पढ़ाई करने वाले लोग हो, आस पास पड़ोस के लोग हो, सबसे आपके संबंध अच्छे होते हैं। परिवार के लोगों से ये रेखा इतने अच्छे स्वभाव वाले लोग होते हैं। हाँ, थोड़े भावुक जरूर होते, भावनाओं में निर्णय लेते, पर बेस्ट स्वभाव के होते हैं। और इनकी हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, हृदय रेखा बहुत अच्छी है। हाँ, थोड़ी सी हल्की सी डार्क है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं है, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ा सा बोझा हर एक के जीवन में रहता है। अब इनकी माइंड लाइन भी देखें तो माइंड लाइन भी कंप्लीट जीवन रेखा से शुरुआत हो रही है और ये सीधी चलकर आगे बढ़ रही है। थोड़ी सी शॉर्ट है तो बुद्धि प्रतिभा कम नहीं होती, पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा दबाव आने पर इतनी भी छोटी नहीं है कि बहुत ज़्यादा विस्फोटक होते होंगे, कभी-कभी विस्फोटक हो जाते होंगे, पर माइंड लाइन काफ़ी अच्छी है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है और उस पर कोई दोषारोपण भी नहीं है। अच्छी खासी स्मूथली चल रही है। तो बुद्धि प्रतिभा काफ़ी अच्छी होगी, बैलेंस माइंड होता है व्यक्ति का। अब इनकी जीवन रेखा भी देखें तो जीवन रेखा भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ से शुरुआत हुई और ये सीधी चलकर पूरी घुमाव ले रही है। जब शुक्र की ओर घुमाव लेती है आपकी जीवन रेखा, तो एक तो शुक्र का बल बढ़ जाता है, यानी समृद्धि ज़्यादा आती है, रहन सहन व्यक्ति का अच्छा होता है, संपूर्ण जीवन का आनंद मिलता है व्यक्ति को संपूर्ण। पर साथ साथ में पारिवारिक सोच वाले लोग भी होते हैं, यानी परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से ये लोग टच में रहने वाले लोग होते हैं। अगर दो चार दिन बाहर भी गए तो दिन में पांच बार घर में फ़ोन करेंगे। ये इतने पारिवारिक सोच वाले इंसान रहते हैं। तो ये बेस्ट लाइन है और महिला के हाथ में इस तरह की लाइन यानी बेस्ट में बेस्ट। हाँ, हो सकता है ये लाइन के कारण इनके हाजमा खराब रहता हो। जब ये लाइन होती है तो व्यक्ति का पेट खराब रहने की कंप्लेन होती है। और यहाँ पर देखें तो दो चार जगह पर इनको राहु रेखाओं ने परेशान किया है। एक लगभग 22 साल की उम्र में कोई तकलीफ आई होगी इनके जीवन में। एक 28 साल के आसपास राहु रेखा काट रही है।
एक उनतीस के आसपास राहु रेखा काट रही है, थर्टी नाइन के आसपास, एक फोर्टी टू के आसपास और एक यहाँ पर ही फोर्टी फोर के आसपास काट रही है। और ये ये रेखा उसके बाद चार साल पर ये कट करके आगे नहीं जा रही है तो ये चार साल के बाद और पकड़ सकते हैं अड़तालीस के आसपास। ये इतनी राहु रेखा इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी, पर स्ट्रॉन्ग राहु रेखा नहीं है, केवल स्ट्रॉन्ग राहु रेखा थोड़ी सी अट्ठाईस के आसपास है। पर यहाँ पर भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि ऑफ शूट निकल रहे, तो ये ऑफ शूट व्यक्ति को बहुत ज़्यादा अच्छी सफलता जीवन में देते। व्यक्ति कोई ना कोई परचेस करता है या कोई अच्छी चीज़ है व्यक्ति के जीवन में होती है, तो ज़्यादा टेंस लेने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ा सा नुकसान जाएगा, थोड़ी सी रुकावटें आएगी जीवन में, पर जीवन में प्रोग्रेस लाइनें कंटिन्यू बनी हुई है और ट्रायंगल भी बने हुए हैं, तो जीवन काफ़ी अच्छा रहने वाला है, कोई चिंता की बात नहीं है। केवल चिंता की बात केवल इधर है। और ये गुरु माउंट। अब आपकी फेट लाइन देखें, फेट लाइन यहाँ से केतु पर्वत से शुरू हुई और ये सीधी चलकर इस तरह से चल रही है। तो जब किसी की रेखा केतु से शुरू होती है तो पिछले जन्म में कोई ना कोई अच्छे कार्य किए रहते, उनको इस तरह की रेखा मिलती है। यानी बेसिक चीज़ों के लिए कभी लड़ाई नहीं करनी पड़ती है, ईजीली सारा प्राप्त होता है बचपन के अंदर, यानी वेल टू do family में होते और उसका कारण ये भी है, शुक्र वलय भी है। और यहाँ से ये रेखा निकलकर घूमकर इस तरह से चल रही है और यहाँ पर ब्रेक है और यहाँ से एक और रेखा, इस तरह से मल्टीपल इनकम की रेखा है और एक रेखा यहाँ से भी निकल रही है और ये आगे जा रही है। तो बहुत जगह से इनकम इनके पास आती रहेगी, मल्टीपल इनकम वाले होंगे ये जीवन में, और बुढ़ापे तक कंटिन्यू इनकम इनके दिख रही है। हाँ, यहाँ पर एक उम्र लगभग 26 के आसपास कोई खर्च लगेगा और एक खर्च इनको उम्र 32 के आसपास थोड़ा ज़्यादा लगेगा और छोटे मोटे अड़तीस के आसपास, चालीस बयालीस के आसपास छोटे मोटे कट है। पर ओवरऑल देखा जाए तो कंफर्टेबल जीवन रहेगा, स्मूथ जीवन रहेगा। हाँ, 36 के बाद इनको एफर्ट ज़्यादा करना पड़ेगा, सुबह से लेकर शाम तक इनको मेहनत करनी पड़ेगी, पर पैसा आएगा खूब, उसमें कोई रुकावट नहीं रहेगी, क्योंकि मनी ट्रायंगल भी बहुत बड़ा बना हुआ है, शुक्र वलय भी है और ऑफशूट भी जा रहे हैं इनके जीवन रेखा में, तो काफ़ी अच्छी पोजीशन पर ये हाथ है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।